Instagram runtime exception problem काफ़ी पर्सन को आ रही है इंस्टाग्राम के अंदर। ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही है, आप अगर इसके बारे में नहीं जानते हो तो इस video से आपको ये पता लगने वाला है कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही है और इसका सॉल्यूशन क्या है। अगर आप इसका सॉल्यूशन चाहते हो तो video को बिना स्किप किए आपको एंड तक देखना होगा। इस video के अंदर आप जानेंगे कि इसको कैसे फिक्स करना है और ये जो प्रॉब्लम आपको आ रही है नोटिफिकेशन बार में, जब आप स्लाइड करते हो नोटिफिकेशन बार को तो वहाँ पर आपको बार बार ये वाला एरर आपको शो हो रहा है। ये जो बराबर में स्क्रीनशॉट में मैं आपको दिखा रहा हूँ। काफ़ी लोगों के डीएम्स एंड कमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं, इसलिए मैं ये video बना रहा हूँ। इस video को देखने के बाद में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और आपको ये भी पता चल जाए कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही थी। तो अब यहाँ पर आपको करना क्या होगा, बिना स्किप के एंड तक देखना है। कुछ लोग यहाँ पर क्या करते हैं, स्किप कर करके देखते हैं तो, तो फिर होता यह है कि उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, क्योंकि वो उसी चीज़ को मिस कर देते हैं जो कि चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, जिसको सुनने के बाद में आपको उसको समझना होगा और उसके बाद ही आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG help YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बताऊँगा कि ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रही है। सबसे पहले आपको ये समझना है कि ये प्रॉब्लम आ क्यों रही है। गाइज होता ये है कि इंस्टाग्राम जो एप्लीकेशन है तो उसका जो वर्ज़न है चेंज होता रहता है, क्योंकि अपडेशन आती रहती है। तो हमारा जो फ़ोन है अगर उसके अंदर रैम हमारी कम है या फिर उसका एंड्रॉयड वर्ज़न हमारा कम है, यानी कि ओल्ड फ़ोन है हमारे पास में, तो उसमें ये प्रॉब्लम आपको ज़्यादातर देखने को मिलेगी। ऐसा होता है कि इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन आए दिन उसमें नए नए अपडेट आते रहते हैं, उसका वर्जन बड़ा होता रहता है, चेंज होता रहता है। तो ऐसे में होता यह है कि हमारा जो इंस्टाग्राम का एप्लीकेशन है हमारे फ़ोन में वो फिर सपोर्ट नहीं करता है। अब यहाँ पर बात यह आती है कि फ़ोन में सपोर्ट नहीं कर रहा है तो किस तरीके से उसको सपोर्ट किया जाएगा, क्या उसके लिए करना होगा, वो भी इसी video से आप जानेंगे। मैंने आपको बताया है कि ये प्रॉब्लम आपको इस वजह से भी आ सकती है। और एक वजह ये भी है कि इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन अगर हमने काफ़ी टाइम से अपडेट नहीं की प्ले स्टोर पर जा कर के, तो आप पहले प्ले स्टोर पर जाइएगा, वहाँ से चेक कीजिएगा कि हमारा इंस्टाग्राम अपडेट मांग रहा है या नहीं। अपडेट के बाद अगर आपको ये प्रॉब्लम नहीं आती है तो समझ लीजिए अपडेट की प्रॉब्लम थी, अपडेट के बाद में ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अपडेट में भी फिक्स हो सकती है। और अगर आपके ये फ़ोन की प्रॉब्लम है, यानी कि फ़ोन आपके पास में कम रैम का है, कम वर्जन वाला फ़ोन है, तो आपको फ़ोन भी चेंज करना पड़ सकता है। और अगर आप फ़ोन चेंज नहीं कर सकते, इसी में ही इंस्टाग्राम को यूज़ करना चाहते हो, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। कुछ लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि हमारे इंस्टाग्राम की जो आईडी है उसके अंदर क्या प्रॉब्लम आई है। ये आईडी की प्रॉब्लम नहीं है, ये इंस्टाग्राम की एप्लीकेशन की प्रॉब्लम है। इंस्टाग्राम आईडी के अंदर आपके अकाउंट के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, उससे आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। क्योंकि यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि आप प्ले स्टोर पर जा कर के इंस्टाग्राम लाइट एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद में उसमें अपने अकाउंट को लॉगिन करेंगे और इंस्टाग्राम लाइट जो एप्लीकेशन आप डाउनलोड करेंगे और उसमें आईडी को लॉगिन करेंगे यूज़र नेम पासवर्ड डाल करके, तो वहाँ पर आपका जो अकाउंट होगा वो बिल्कुल सही चलेगा। वहाँ कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी, कोई प्रॉब्लम आपको वहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी।
बात करते हैं ऑफिशियल एप्लीकेशन की, क्या आपके फ़ोन के अंदर ये वाला जो एरर आपको शो हो रहा है, अब इसको कैसे फिक्स करना है। पहले तो मैंने आपको बताया अपडेट करके देख लीजिए, उससे भी फिक्स हो सकता है, उससे नहीं हुआ तो आपको यहाँ पर करना क्या होगा, अपने एक बार इंस्टाग्राम का डेटा क्लियर करके देख लेना, डेटा और कैचे दोनों क्लियर करके देख लेना। उसके बाद में आपको वहाँ पर फिर से उसको डाउनलोड करना होगा, डिलीट भी कर देना, यानी कि इंस्टॉल कर देना एप्लीकेशन को। डेटा क्लियर करने के बाद में एप्लीकेशन को फ़ोन के अंदर से हटा देना, उसके बाद में फिर से उसको डाउनलोड करना प्ले स्टोर पर जा करके और उसमें फिर आईडी को लॉगिन करना, उससे भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। और मैंने आपको बताया कि ये फ़ोन की भी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपका फ़ोन बिल्कुल ही कम रैम वाला है और उसमें सपोर्ट नहीं कर रहा है तो आपको फ़ोन भी चेंज करना यहाँ पर पड़ सकता है। लेकिन जो चीज़ मैंने आपको बताई है वो आपको कर लेना है। अच्छा, इसका एक सॉल्यूशन और है कि इंस्टाग्राम के जो ओल्ड वर्जन आते हैं, जो इंस्टाग्राम ऑफिशियल एप्लीकेशन के जो ओल्ड वर्जन आते हैं, आप जो है उनको भी डाउनलोड कर सकते हो, उनमें भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ओल्ड वर्जन को डाउनलोड कैसे करना होगा, आपको जो है ना गूगल पर जाना होगा क्रोम ब्राउज़र के अंदर, और वहाँ पर आपको लिखना है इंस्टाग्राम ओल्ड वर्जन। आपके सामने काफ़ी वेबसाइट आएंगी जो कि आपको जो है ओल्ड वर्जन डाउनलोड के लिए वहाँ पर कहा जाएगा, तो आप वहीं से ओल्ड वर्जन डाउनलोड कर सकते हो और उसको ओपन करोगे, आईडी को लॉगिन करोगे तो फिर आपको ये इस तरह की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और इसमें आप एक चीज़ और कर लेना, अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट रिबूट कर लेना। पावर ऑफ का जो बटन होता है उसको एक बार लॉन्ग प्रेस करके रखना है, वहाँ पर आपको रिबूट या फिर रीस्टार्ट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके आपका फ़ोन ऑफ हो जाएगा, उसके बाद में ऑटोमेटिकली ऑन होगा। तो इन सभी चीज़ों को भी आप वहाँ पर कर लेना, रिफ्रेश हो जाएगा पूरा फ़ोन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, प्रॉब्लम क्यों आई है और इसका सॉल्यूशन क्या है, तीन चार मैंने इसके सॉल्यूशन बताए हैं, सारी चीज़ आप जो है उसमें कर सकते हो और उसके बाद में जो है आपकी प्रॉब्लम सौ परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो इसी video के डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ पर आकर के फॉलो करके मैसेज कर सकते हो, स्क्रीनशॉट सेंड करना प्रॉब्लम का, मैं वहाँ पर भी हेल्प करता हूँ, आपको बताता हूँ। तो I hope कि आपको ये video अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।